नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, South China Sea से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी न्यूज आ रही है। South China Sea में भारत और अमेरिका की मदद से कुछ मिसाइलें वहाँ पे डिप्लॉय कर दी गई हैं, जिससे कि चाइना की टेंशन बढ़ गई है। अब वो ये समझते हैं कि ये पूरी न्यूज़ है क्या और ये कैसे वहाँ पे डिप्लॉय हुई हैं वहाँ पे मिसाइल्स। अब दोस्तों आपको बता दें कि South China Sea है, South China Sea एक बहुत ही बड़ा एरिया है। ये एक ऐसा एरिया है, यहाँ समझ लीजिए कि जो टोटल विश्व में व्यापार होता है उसका वन थर्ड सिर्फ इसी रूट से निकलती है। वन थर्ड मतलब एक तिहाई, बहुत बड़ा नंबर हो गया। अब ये वहाँ से निकलती है और इस पूरे एरिया को चाइना कहता है कि ये मेरा एरिया है, इसमें किसी और का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। चाइना जो विश्व में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो समुद्री सीमा मानी जाती है उसको नहीं मानता है और वो पूरे South China Sea को अपना बनाता है, जबकि उसके कुछ पड़ोसी देश हैं जैसे कि फिलीपींस, वियतनाम और इंडोनेशिया हो गया, ये सारे जो जो भी देश हैं चाइना इनको रिकॉग्नाइज ही नहीं करता। मतलब देश के रूप में रिकॉग्नाइज करता है लेकिन वो बाउंड्री उनकी रिकॉग्नाइज नहीं करता, कहता है इनकी कोई बाउंड्री नहीं है, ये सारी हमारी बाउंड्री है। अब ये समझ लीजिए कि South China Sea में बीच में कुछ ऐसा समझ लीजिए कि एक द्वीप है जो अभी पानी के अंदर है, लेकिन कुछ टाइम बाद इसको आर्टिफिशियल रूप से चाइना इसको तैयार कर देगा, जिससे कि सिक्योरिटी का इशू आ जाएगा फिलीपींस के लिए और जो उसके आसपास जो देश हैं उनके लिए सिक्योरिटी इशू आ जाएगा, क्योंकि वो बिल्कुल उनके बॉर्डर के पास आ जाए आ जाएँगे आइलैंड। तो इससे दूसरे देशों को भी तकलीफ होगी और दूसरे देश जो हैं आखिर उनकी भी तो वाटर की एक बाउंड्री होगी, तो आप चाइना बिल्कुल उस उनके पास कैसे आ सकता है। तो उसने एक नाइन डैश लाइन एक बना रखी है कि ये नाइन डैश लाइन के अंदर का एरिया सारा मेरा ही, जैसा कि ये आपको वीडियो में, ये पिक्चर में आपको दिख रहा है वीडियो में। तो दोस्तों दूसरे देशों को भी अपनी सुरक्षा के लिए कुछ काम करना पड़ेगा, तो फिलीपींस ने इसके लिए भारत से ब्रह्मोस मिसाइल ली। 25 जनवरी को डीआरडीओ ने ये बोल भी दिया था कि अगले 10 दिन के अंदर भारत फिलीपींस को ये एक्सपोर्ट कर देगा ब्रह्मोस मिसाइल। ब्रह्मोस मिसाइल वो मिसाइल है जो दुनिया की सबसे अच्छी मिसाइल है। इसका वो ये इतनी घातक मिसाइल है कि ये सिर्फ अभी तीन ही देश के पास मिलेगी, फिलीपींस, भारत और रशिया। इसके अलावा और किसी के पास नहीं है। ये इंडिया में बनी हुई मिसाइल है, इसको एक्सपोर्ट किया गया फिलीपींस को। और अब आगे ये जो एक्सपोर्ट होगी ये वियतनाम को होगी और इंडोनेशिया को होगी, फिर उसके बाद और इसकी लंबी लिस्ट बनती चली जाएगी। ये तो रहा एक साइड से। अब दूसरे साइड से यूएसए ने इसको घेर दिया। यूएसए ने कैसे घेरा? जापान और चाइना के बीच में भी एक आइलैंड का विवाद है जिसका नाम है सेनकाकू आइलैंड। सेनकाकू आइलैंड उसको ये जापान बोलता है और जो चाइना बोलता है वो कहता है दियायु आइलैंड। ये दोनों एक दूसरे के आइलैंड को अपना आइलैंड बता, बताते हैं। तो अभी तो कब्जा जापान का तो जापान इसके लिए बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहता है। तो जापान ने यूएसए से 1.7 बिलियन डॉलर की एक डील करी, जिसके तहत उसने कहा कि हमको आप 400 मिसाइल दे दीजिए। कौन सी? टॉम हॉक। टॉम हॉक बहुत ही विध्वंसक मिसाइल होती है। इसको जापान ने वहाँ पे डिप्लॉय करना स्टार्ट कर दिया है। दरअसल ये जो मिसाइलें हैं, ये नई मिसाइलें नहीं है, क्योंकि नई मिसाइलें बनने में तो टाइम टाइम लगता। तो जापान ने कहा कि ठीक है, आप अभी हमको आप पुरानी मिसाइलें दे दीजिए, जिसको हम डिप्लॉय कर लेते हैं, और नई मिसाइलें हम बाद में डिप्लॉय कर लेंगे। तो ये ये इस साइड से घेर लिया चा, चाइना को। और इसके अलावा साउथ चाइना, ये यूएसए को घेर, यूएसए ने घेर लिया है साउथ कोरिया के साइड से चीन को। वहाँ पर सारी सिक्योरिटी यूएसए अपने हाथ में ही ले के रखा हुआ है। वहाँ पर सारी चीज़ें यूएसए ही देखता है, ऑल जितनी भी सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ें होती हैं। तो अब ये इन तर, इस तरफ से चीन को घेर लिया गया। अब चीन को यहाँ से टेंशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, भारत के हित में है, क्योंकि चीन अब वहाँ पे परेशान रहेगा तो भारत की तरफ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएगा, क्योंकि इंडिया और चीन का लैंड का इशू है, जो आज भी हमारी सेना एक दूसरे के सामने बॉर्डर पर खड़ी हुई है और चीन उसका कोई भी हल नहीं निकालना चाहता है। चीन के जो माइंडसेट है वो विस्तारवादी है, वो ये चाहता है कि किसी भी तरह दूसरे की ज़मीन कब्जा लो और अपने देश की बाउंड्री को बड़ा कर लो, ये उसकी सोच है। तो अब चाइना फंस चुका है। अब चाइना को समझ में नहीं आ रहा है कि अब इसका हम तोड़ निकाले कैसे, क्योंकि उसने स्टार्टिंग में भारत को घेरने के लिए बहुत काम किया और उसमें काफ़ी हद तक वो सफल भी हुआ। चीन ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो बनाया, उसमें देखा जाए तो भारत की उसने घेराबंदी कर दी। एक साइड उसने ग्वादर पे काम करना शुरू करा जो पाकिस्तान में है, अब दूसरे साइड पे चाइना के हम्बनटोटा को उसने घेर लिया था, वहाँ पे अपना दखल अंदाजी कर ली और निन्यानवे सालों के लिए वो पोर्ट उससे ले लिया, तो चाइना की तरफ से भी घेर लिया। और अब तो मालदीव की तरफ भी देखा जाए तो वहाँ भी चाइना की प्रेजेंस पहुँच चुकी है। तो इस तरह से चीन ने हर तरफ से भारत को घेरना स्टार्ट कर दिया और काफ़ी हद तक सफल भी हुआ। तो इसकी काट के लिए भारत को भी कुछ करना था, तो भारत ने भी ब्रह्मोस मिसाइल पकड़ा दी फिलीपींस को कि आप समझो इसको। अब इसी तरह देखते हैं और डेवलपमेंट क्या आती है, तो अब मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।